हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। तो ये वीडियो आप देख रहे हैं mobicare solutions के ऑनलाइन एप्लीकेशन में। जैसे कि फ्रेंड्स, आज हम सुपर एमोलेड लाइट सेक्शन के बारे में जानने वाले हैं। और ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं, ये एस एम ए तीन सौ सात सैमसंग थ्री ए थर्टी जिसे आप कहते हैं, उसका लाइट सेक्शन है। ये इसका डायग्राम, लेआउट और बोर्ड में ऐसा ओवरव्यू दिखेगा। और ये जो आईसी मैं आप बता रहा हूँ आज S M three zero one zero इसमें लगी होती है। तो ये S M three zero one zero अगर आप देखोगे तो इतने सारे मॉडल्स में आपको ये आईसी यूज़ की गई है। वन प्लस के सेट में, रेडमी के सेटों में, सैमसंग के काफ़ी सारे सेट्स में, रियलमी के सेटों में, वीवो के काफ़ी सारे सेट्स है और सोनी और वन प्लस वगैरह में भी आपको मिलेगी, सेवेंटी में भी मिलेगी। तो इतने सारे सेट्स में आपको ये आईसी मिलेगी। तो चलिए ये देखने में दिखती कैसे है, थोड़ा आ जाते हैं यहाँ पर। ये देख सकते हैं, ये इस तरह से आपको दिखेगी S M three zero one zero. अगर आप गूगल जाएंगे, गूगल जाकर डालोगे S M three zero one zero I C, ये देख सकते हैं, ये आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगी S M three zero one zero. ये लाइट आईसी होती है, ठीक है। तो इसको अभी इतने सारे बॉल है इसमें, पच्चीस बॉल का आईसी होता है। तो ये लाइट सेक्शन में अगर आप देखोगे तो इस तरह से आपको तीन कॉयल आपस में पास में देखने मिलेंगे। ये एलसीडी कनेक्टर है, तो इसको अच्छे से समझेंगे। इसमें तीन एलडीओ का भी इस्तेमाल किया जाता है। और आपको लाइट आईसी कहाँ है नहीं पता है, यहाँ पे आना है डायग्राम में और कंपोनेंट नेम में जाना है आपको, जैसे मैंने कल भी बताया था कंपोनेंट नेम। और यहाँ पे लाइट आईसी कहाँ लिखा है, ये वाला देख सकते हैं, light IC S M three zero one zero. तो ये लाइट आईसी के पास हमेशा तीन बड़े से कॉइल देखने मिलेंगे, जिसमें एक कॉइल पे हमेशा ग्राउंड आएगा। इसको चलिए समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आईसी का Data Sheet है और तीन कॉइल आपको देखने मिलेंगे और एक कॉइल हमेशा ग्राउंड के साथ कनेक्ट रहेगा। ये नेगेटिव स्विचिंग के लिए लगाया जाता है। और बात करें, ये सारे मॉडल में देखने को मिलेगी और इसके साथ कुछ एलडीओज भी मिलेंगे। सबसे पहले आईसी की रिक्वायरमेंट आपको पता है, इनपुट सप्लाई हो देनी होती है, वीपीएच और वीबैट जिसे कहते हैं, थ्री पॉइंट सिक्स से फोर वोल्ट। सेकंड ग्राउंड भी देना होता है, ठीक है। उसके बाद इस अगर लाइट नहीं जल रही है सैमसंग में तो लाइट और ग्राफिक दोनों नहीं आएंगे, क्योंकि ये सुपर एमोलेड लाइट है। उसके बाद ये पांच सप्लाई आपको चेक करनी होती है आउटपुट में।
तो सबसे पहले इनपुट कहाँ देंगे, आपको पता ही है, मैंने पहले बता दिया है वीबैट और वीपीएच चार वोल्ट हमारा इनपुट होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं A four, A five, B five, B four, B three, ये हमारे सारे के सारे इनपुट सप्लाई है। यहाँ पे आपका चार वोल्ट मिलने चाहिए और अंदर आपस में ये बीप भी मानने चाहिए, क्योंकि एक ही सप्लाई है, ये वीबैट की लाइन है हमारी, वीबैट सिक्स जिसे कहते हैं, जिसको हम वीपीएच भी कहते हैं क्वालकॉम वगैरह में। तो चार वोल्टेज बैटरी लगाने पर यहाँ पे मिलने चाहिए। इसके बाद ये पांच पिन जैसे वोल्टेज की लाइन है, वैसे ही पांच पिन यहाँ पे ग्राउंड भी मिलेंगे आपको, जो ब्लैक कलर के आप देख रहे हैं। उसके बाद फ्रेंड्स ये जो ब्राउन कलर के आप देख रहे हैं ये स्विचिंग है, switching one S W L X switching की जगह लिखा होता है, जैसे मैंने पहले भी बताया। एल एक्स वन या एस डब्ल्यू वन लिखा रहेगा तो वहां पे स्विचिंग हो रही है। एल एक्स टू, यहाँ पे एल एक्स टू है, स्विचिंग टू और स्विचिंग थ्री, तीन मरतबा स्विचिंग हो रही है, तो मतलब इससे तीन आउटपुट निकलेंगे। तो पहला जो स्विचिंग हो रही है हमारी यहाँ पर एल एक्स वन की, यहाँ से जो वोल्टेज निकलता है फोर पॉइंट सिक्स का पॉजिटिव वोल्टेज, जिसको हम E L V D D के नाम से जानते हैं और नॉर्मल हैंडसेट में इसको वी एस पी के नाम से जानते हैं। सुपर एमोलेड में हम इसे ई एल वी डी डी कहते हैं और जो normal M I Oppo Vivo के सेट्स होते हैं उसको हम वी एस पी के नाम से जानते हैं। चलिए स्विचिंग टू में जो नेगेटिव स्विचिंग हो रही है तो यहाँ से वोल्टेज भी नेगेटिव आउट होगा, माइनस में वोल्टेज मिलेगा 4.4 से 5 वोल्ट के आसपास। ये दोनों भी 5-5 वोल्ट बोलते हैं हम इन्हें, प्लस फाइव और माइनस फाइव। ये प्लस फाइव होता है जहाँ पे प्लस लिखा नहीं है और ये माइनस फाइव होता है जहाँ पे माइनस लिखा है। तो दोनों 5-5 वोल्ट मिलने चाहिए। और यहाँ पे हो रही है एल एक्स थ्री, मतलब स्विचिंग थ्री, स्विचिंग थ्री से जो निकलेगा E L A V D D, मतलब seven to seven point six volt होता है ये, तो मिनिमम सेवन पॉइंट थ्री यहाँ पे लिख दिया है मैंने। तो इसका जो नाम होता है E L A V D D, analogue voltage आप इसे कह सकते हैं, या एनोड वोल्टेज भी आप इसे कह सकते हैं समझने के लिए। ये तीन सप्लाई आउट होते हैं और कनेक्टर से इनेबल वन और इनेबल टू, ये देख सकते हैं, ये दो इनेबल कनेक्टर टू आईसी मिलने चाहिए तभी आईसी एक्टिवेट होगी। इनमें से कोई भी एक लाइन शॉर्ट हो गई या कोई भी एक लाइन आपकी ब्रेक हो गई तो आपका लाइट नहीं आएगा। फ्रेंड्स ध्यान रखना है आपको, अच्छे से ध्यान रखिए, सारी चीज अच्छे से चेक करना है, स्टेप बाय स्टेप आपको चेक करनी है। कोई भी ट्रैक ब्रेक नहीं होनी चाहिए, कोई भी ट्रैक ओपन नहीं होनी चाहिए। तो ये इनपुट और आउटपुट के लाइनें हैं। जितने भी आपके सुपर एमोलेड लाइट आते हैं उनमें आपको ऐसा ही आईसी मिलेगा। ये वाला लेटेस्ट आईसी है, four G to five G सेटों में मिलता है। तो आपको ये सारे ट्रैकें चेक करना है। अब ये तो हो गई सप्लाई की बात। अब इसके एलसीडी को एक्टिवेट करने के लिए कुछ एलडीओ सप्लाई होती है। यहाँ पे आपको सारा चीज समझ गया होगा, जो कि डाटा शीट मैंने दे दिया है, लेटेस्ट डाटा शीट है ये।
तो चलिए इस एलसीडी को चलाने के लिए LDO 1 और LDO 2 दोनों चाहिए। तीन LDO है इसमें डायग्राम में, जैसे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये तीसरा वाला टच के लिए होता है, तो टच की बात हम नहीं करते हैं अभी, एलसीडी की बात करते हैं। तो एक एलसीडी को चलाने के लिए 1.8 वोल्टेज चाहिए और दूसरा चाहिए 3.0। इन दोनों के लिए दो एलडीओ का इस्तेमाल किया गया है, लो ड्रॉप आउट जिसे कहते हैं, ऑक्टा एलडीओ। एलसीडी के एलडीओ को ऑक्टा एलडीओ कहते हैं, एलसीडी सेक्शन को ऑक्टा कहते हैं। तो यहाँ पर चार पिनों का एलडीओ मिलेगा। सबसे पहले पिन जो कि चार नंबर पिन है उसकी इनपुट होती है हमेशा, यहाँ पे चार वोल्टेज मिलेगा। तीन नंबर इनेबल लाइन होती है इसकी, जहाँ पे 1.8 का वोल्टेज आपको देखने मिलेगा। तब जब एलसीडी लगी होगी या ग्राफिक आपको लाने हैं या लाइट जलानी है तब यहाँ पे वोल्टेज आएगा, और ग्राफिक बंद करनी है, स्लीप मोड में जाना है तो ये वोल्टेज यहाँ से चला जाएगा। और ये जो आती है कनेक्टेड लाइन सीपीयू के साथ कनेक्ट होती है, एलसीडी EN 3.0 यानी 3.0 का आउटपुट निकालेगा। यहाँ पे चेक करोगे तो 1.8 का वोल्टेज मिलेगा। दूसरा एलडीओ है आपका 2.0 इनपुट होगा इसमें, मीडियम एलडीओ जिसे कहते हैं हम, या हायर एलडीओ भी आप कहते हैं इसे। तो 2.0 इनपुट होगा, 1.8 इनेबल होगा, दो नंबर ग्राउंड है, जैसे इसमें भी दो नंबर ग्राउंड, पांच नंबर बीच की सेंटर पिन को पांच नंबर काउंट करते हैं, हालांकि चार पिन ही एलडीओ में गिनते हैं। आउटपुट जो निकलेगा 1.8, मतलब 3.0 और 1.8 ये दोनों भी आपके एलसीडी में आने चाहिए। तो चलिए डायग्राम में आ जाते हैं। तो देख सकते हैं ये तीन एलडीओ यहाँ पर है और मैं 3.0 सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एलसीडी कनेक्टर है, तो ये हमारा 3.0 वाला एलडीओ और एक ये वाला हमारा 1.8 वाला एलडीओ, ये दो लाइन हमारे एलडीओ से आते हैं। अब बात करते हैं एलडीओ के इनेबल सिग्नल की। तो इनेबल सिग्नल ये देख सकते हैं आप यहाँ पर, ये सीपीयू होता है हमारा, सीपीयू से इनेबल मिलते हैं एलडीओ को। एलडीओ इनेबल 3.0 और एलसीडी इनेबल 1.8, ये दोनों भी यहीं से आ रहे हैं। और ये हमारा सीपीयू होता है ज़ेनॉक्स 7904, तो इसमें रैम LP4 का या रैम यूज़ किया है। तो बहरहाल ये हमारा सीपीयू होता है। तो ये सारी चीज़ आपको चेक करनी है, एलडीओ वगैरह चेक करने हैं। अब ये लगा कहाँ पे होते हैं बोर्ड में देखना है आपको। तो 3.0 वाला एलडीओ चेक कर लेते हैं कहाँ लगा है। ये जस्ट सीपीयू के नीचे दोनों एलडीओ लगे हैं, तो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये देख सकते हैं यहाँ पे इसके बारे में इन्होंने बताया नहीं है कुछ भी। अगर आप विदाउट नॉलेज के काम करेंगे, देख सकते हैं सीपीयू के जस्ट नीचे ही तो लगा है ये एलडीओ, सीपीयू के जस्ट नीचे 7002, 7004, 7002, 7003, 7004। तो एक टच का हो गया, एक ये और एक ये, तो तीनों एलडीओ आपको चेक करने हैं। 7002 जो है हमारा ये वाला 3.0 वाला है, और 7003, 7003 चलिए सेवन थाउज़ेंड थ्री भी देख लेते हैं। ये एलडीओ लगा है यहाँ पर कॉर्नर पे, मतलब पीछे साइड में लगा है। 1.8 का एलडीओ यहाँ पे लगा है, देख सकते हैं ये कॉर्नर पे। तो ये शील्ड निकालने के टाइम पे, पतरा निकालने के टाइम पे ये हल्का सा उड़ जाएगा, ख़राब हो जाएगा, तो फिर आपका लाइट कभी नहीं आने वाली है फ्रेंड्स। तो ध्यान रखिए ये चीज़ को, छोटी छोटी चीज़ें होती है, आपको ध्यान रखना होता है। उम्मीद करता हूँ ये तीन कॉयल याद रखिए और तीन एलडीओ को याद रखिए, तीन कॉयल और तीन एलडीओ। तीन एलडीओ में आपका एक एलडीओ टच का हो गया, दो आपके लाइट के हो गए, जो कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी सारा चीज़ समझा दिया है आपको। तो ध्यान रखिए सारी चीज़ों को, बहुत सारे मॉडल्स में मिलेगा इसी। Data Sheet साथ में रख लीजिए, ये इस तरीके का दिखेगा, लेआउट में ऐसा दिखेगा। ये सैमसंग ए तीन सौ सात का है। तो जब भी आप लाइट आईसी डाल चुके हो फिर भी लाइट नहीं आ रही है, तो इन पिनों पे जी आर वैल्यू चेक करिए, पैड का वैल्यू चेक करिए, बहुत ईजिली आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अब यहाँ कनेक्टर पे कितना वैल्यू चेक करना है अगर ये नहीं पता है तो चलिए आ जाते हैं यहाँ पर, और यहाँ पे आते हैं डायोड मोड, और यहाँ से ले लेते हैं एक कोई भी एक मल्टीमीटर का वैल्यू चेक कर लेते हैं। ये मिनिमम टू मैक्सिमाइज वैल्यू होती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो भी मॉडल आपका है, आइए यहाँ पे आपको बता देगा। ये नहीं नहीं का सैमसंग का लेते हैं जो मॉडल हमने खोला है, इसी मॉडल का चेक करते हैं। तो प्रैक्टिकल Video भी आएगा लाइट सेक्शन पे चेकिंग के साथ, तो वो भी देखिए आप लोग, इजीली आपको समझ में आ जाएगा। जीआर पहले चेक करना होता है हमेशा ऑलवेज आपको डिस्प्ले कनेक्टर का। तो ये हमारा डिस्प्ले कनेक्टर है, तो हमको सारे की सारी लाइनें नहीं चेक करनी है। हमारे जो लाइनें हैं L C D E L V S S, ये देख सकते हैं माइनस फोर, ये प्लस फोर, ये थ्री पॉइंट ज़ीरो, ये सेवन वोल्ट। और एक लाइन चेक करनी होती है वन पॉइंट एट की लाइन हमारी। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सारे लाइनें यहीं पे है, three point zero, four point six, four point four, one point eight यहाँ पर, मतलब कंटिन्यूसली एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सारी लाइनें चेक करनी है आपको। यहाँ पे जी आर वैल्यू आपको दे दिया है। माइनस में हमेशा वैल्यू उल्टे में चेक करना है, वी एस एन में, वी एस एस जिसे कहते हैं हम, या माइनस फाइव भी कहते हैं। तो ब्लैक प्रोब से ग्राउंड करना है और रेड प्रोब से यहाँ पे चेक करोगे तो वैल्यू आ जाएगा, जो कि हमारी वी एस एन की लाइन होती है। ये जो वी एस एन की लाइन होती है हमारी वी एस एस की, यहाँ पे ऑयल आएगा आपको, जब वोल्टेज आएगा तब आप, जब वैल्यू मिलेगा तब आप रेड प्रोब से चेक करोगे। तो ये ये जी आर वैल्यू भी आपको समझ आ गया होगा, सबका जी आर आप इजीली निकाल सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये Video आपको अच्छा लगा होगा, लाइट सेक्शन समझ आया होगा, ग्राफिक आपका ओके रहेगा तभी आपके ये सारी लाइनें काम करेगी फ्रेंड्स। अदरवाइज सीपीयू की कोई लाइन ब्रेक है तो आपका ये लाइट नहीं जलने वाला है। तो चलिए कभी भी आपके पास लाइट सेक्शन आए तो आईसी निकाल करके ये सारे पैडों की वैल्यू चेक कर लीजिए, बहुत ईजिली आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। Thank you very much friends.